एक लड़का जो जापान में अपनी माँ के साथ रहा करता है और बचपन से ही उसने अपनी माँ से एक ही सवाल किया था कि माँ मेरे पिता कहाँ हैं, अगर वो जिंदा हैं तो वो कहाँ रहते हैं, हमसे मिलने के लिए क्यों नहीं आते, अगर वो मर चुके हैं तो उनकी मौत कैसे हुई थी। उसकी माँ उसे एक ही जवाब दिया करती, कहा करती कि बेटा अभी तेरी उम्र कम है, जब तेरी उम्र हो जाएगी तो उसके बाद मैं तुझे बता दूंगी। धीरे धीरे वह लड़का बड़ा हो जाता है और बड़े होने के साथ ही वह इंडिया आता है। उसके पास उसके पिता की जवानी की फ़ोटो थी और उस फोटो को लेकर वह अपने पिता को इधर उधर ढूंढता रहता है। अब वह लड़का अपने पिता को ढूंढने के लिए इंडिया क्यों आया था और किस वजह से वो लोग जापान में रहा करते थे, क्या कनेक्शन था इंडिया से उनका, पूरी कहानी के बारे में जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, एक कहानी है जापान की रहने वाली लड़की सोफिया की। सोफिया जो कि घूमने फिरने की शौकीन है और वह फिलहाल थाईलैंड के एयरपोर्ट पर बैठी हुई है। उसने थाईलैंड घूम लिया है और अब इसके बाद वह प्लानिंग करती है कि उसे इंडिया जाना है और इंडिया के अमृतसर में उसे घूमना है। वह वहां पर बैठी हुई थी, तभी उसके साइड में एक लड़का आकर बैठ जाता है जिसका नाम था सुखविंदर। सुखविंदर जो कि अमृतसर का रहने वाला था और सोफिया की हम उम्र का ही था। अब वह जैसे ही सोफिया को देखता है तो देखते ही उसकी तरफ अट्रैक्टिव होता है और उससे बातें करने लगता है। बातों ही बातों में उसे पता चलता है कि सोफिया घूमने के लिए इंडिया जाने वाली है और इंडिया में भी अमृतसर जाने वाली है। जैसे उसे ये बात पता चलती है तो वह सोफिया से कहता है कि अगर तुम अमृतसर घूमने जाना चाहती हो तो मैं भी वहीं का रहने वाला हूँ, तुम ऐसा करो मेरे साथ ही चलो और मैं तुम्हें अच्छी तरह से अमृतसर घुमा दूंगा। उसके बाद सोफिया भी इस बात के लिए राजी हो जाती है कि वहीं का रहने वाला लोकल है तो अच्छी तरह से घुमा देगा और वह उसके साथ चलने के लिए तैयार हो जाती है। दोनों फ्लाइट पकड़ते हैं और फ्लाइट में उन दोनों की सीट आसपास ही थी और पूरी फ्लाइट में वो एक दूसरे से बातें करते हुए आते हैं। जो सुखविंदर था उसको सोफिया बहुत अच्छी लगती है, इधर सोफिया को भी सुखविंदर बहुत अच्छा लगता है और धीरे धीरे उनका समय व्यतीत हो जाता है और समय के साथ साथ वो लोग इंडिया आ पहुंचे थे। अब एयरपोर्ट से वो टैक्सी लेते हैं और टैक्सी लेने के बाद सीधा अमृतसर सुखविंदर के घर पहुंच जाते हैं और वहां जाने के बाद जो सुखविंदर है वो सोफिया को पूरा अमृतसर एक एक दिन करके अच्छी तरह से घुमाता है। 10-12 दिन हो गए थे। 10-12 दिन तक सुखविंदर सोफिया को अमृतसर के हर जगह को दिखाता है और उस जगह के बारे में पूरी डिटेल उसे बताता है। इसके बाद जो सोफिया होती है धीरे धीरे उसे सुखविंदर अच्छा लगने लगता है और इधर सुखविंदर को भी सोफिया अच्छी लगने लगती है और जो सुखविंदर के घर वाले थे उनको भी सोफिया का नेचर बड़ा ही अच्छा लगता है क्योंकि वह सभी के साथ घुल मिल कर रहा करती और अच्छी तरह से सभी से बात किया करती। धीरे धीरे समय बीतता है। अब सोफिया का टाइम आ गया था वहां से जाने का और जैसे उसके जाने का समय होता है उसे पता चलता है कि उसका वीजा अब खत्म होने वाला है तो सोफिया बहुत ही ज़्यादा परेशान होती है। इधर इस बात को सुनकर सुखविंदर भी बहुत ज़्यादा परेशान होता है क्योंकि मन ही मन वो उसे प्यार करने लगा था। अब जाने से एक दिन पहले सुखविंदर अपने प्यार का इजहार सोफिया से कर देता है। इधर सोफिया भी उससे अपने प्यार का इजहार कर देती है। सोफिया सुखविंदर से वादा करती है कि मैं जा तो रही हूँ लेकिन वापस दोबारा आऊंगी और इस बार जब मैं आऊंगी तो मैं तुमसे शादी करूंगी।
इसके बाद सोफिया वापस जापान चली जाती है और जापान में कुछ दिन रहने के बाद वो फ़ोन पर बातें किया करते हैं एक दूसरे से। और फिर अचानक से एक दिन फिर से सोफिया अपना वीज़ा लगवाती है और दोबारा से इंडिया में अमृतसर आ जाती है। अब जैसे सुखविंदर के घर वाले सोफिया को वहां पर देखते हैं तो उनको थोड़ा सा तो आश्चर्य होता है, लेकिन फिर सुखविंदर पूरी बात अपने घर वालों को बता देता है। कहता है कि मैं इस लड़की से प्यार करने लगा हूँ और मैं इसी से शादी करूँगा। इधर जो सोफिया होती है, जब उसके घर वाले उससे बात करते हैं तो वह भी उन्हें बता देती है कि मैं सुखविंदर से प्यार करती हूँ और मैं इससे शादी करना चाहती हूँ। अब इस बात को सुनकर जो सुखविंदर के घर वाले थे वो दोनों की शादी करवा देते हैं। अब जैसे ही उन दोनों की शादी हुई थी तो शादी होने के बाद सोफिया सुखविंदर से कहने लगती है कि अब तुम ऐसा करो, मेरे साथ जापान चलो और वहीं पर रहेंगे। उसके बाद सुखविंदर उसके साथ जापान जाने के लिए तैयार हो जाता है। घर वाले भी उनसे कुछ नहीं कहते क्योंकि दोनों शादीशुदा थे और अब समाज उनसे कुछ भी नहीं कह सकता था। इसके बाद सुखविंदर और सोफिया दोनों जापान चले जाते हैं। वहां पर जाकर सुखविंदर सोफिया के साथ रहने लगता है, लेकिन धीरे धीरे जैसे वो वहां पर रहता है, धीरे धीरे उसको 1-2 साल बीतते हैं और 1-2 साल में उसे रियलाइज होता है कि जापान में रहना उसके लिए बड़ा ही मुश्किल है, क्योंकि सुखविंदर मिट्टी से जुड़ा हुआ इंसान था, वह खेतीबाड़ी किया करता और बचपन से ही गाँव में उसकी पैदाइश हुई थी और गाँव के अंदर ही खेल कूद कर वो बड़ा हुआ था। यहाँ पर जापान में लोगों को समझना, लोगों के आचार विचार उसे अच्छे नहीं लगते हैं और इसी वजह से वो सोफिया से कहकर वहाँ से वापस अमृतसर आ जाता है। अब जैसे सोफिया को छोड़कर वो अमृतसर आया था तो सोफिया इस बात से बड़ी परेशान होती है, दोनों की फोन पर बातें होती है और सोफिया का सुखविंदर के बिना मन नहीं लगता और इसी वजह से वो दोबारा से जापान से अमृतसर आ जाती है सुखविंदर के पास। अब वह सुखविंदर के पास आई थी, कुछ दिनों तक यहीं पर रहती है और कुछ दिन तक यहीं पर रहने के बाद फिर दोबारा से सुखविंदर को मना लेती है और अपने साथ एक बार फिर से सुखविंदर को दोबारा से जापान ले जाती है। अब सुखविंदर दोबारा से जापान के अंदर अपना मन लगाने की कोशिश करता है। धीरे धीरे समय व्यतीत होता है और समय के साथ साथ सोफिया को एक लड़का होता है। सोफिया एक लड़के को जन्म देती है। उनकी शादी को 4 साल हो चुके थे और 4 साल के अंदर उन्हें एक लड़का हो गया था। और जैसे लड़का होता है तो अब सुखविंदर का मन जापान से बिल्कुल उठ जाता है और वह सोफिया को तलाक देने का फैसला कर लेता है। वह सोफिया से कहता है कि सोफिया, मैं यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाऊंगा, मैं भले ही तुमसे प्यार करता हूँ लेकिन यहाँ के लोग मेरी समझ में नहीं आते, मुझे तो खेती किसानी की आदत है और यहाँ पे मैं खेती किसानी कैसे करूँगा। ऐसा कहकर वो सोफिया को तलाक दे देता है और वहाँ से वापस इंडिया अमृतसर में आ जाता है। वहाँ पर आने के बाद कुछ दिनों तक तो वह अपनी खेती किसानी को करता है, अपने परिवार के साथ रहता है, लेकिन धीरे धीरे उसकी समझ में आ जाता है कि इतनी पहाड़ जैसी ज़िंदगी है, ये अकेले नहीं बिताई जाएगी और वह एक और लड़की से शादी कर लेता है और यहीं पर रहकर अपना परिवार चलाने लगता है। धीरे धीरे समय व्यतीत होता है और समय के साथ साथ सुखविंदर को एक और लड़का होता है यहाँ वाली पत्नी से और उसके साथ वो यहाँ पर आराम से रहने लगता है। इसके बाद वह ना तो कभी सोफिया को फ़ोन करता है और ना ही उसे मिलने की कोशिश करता है। इधर जो सोफिया थी तलाक के बाद पूरी टूट सी गई थी, लेकिन धीरे धीरे वो अपने बच्चे के लिए अपने आप को संभालती है और अपने बच्चे को पालने लगती है। धीरे धीरे समय व्यतीत होता है, समय के साथ साथ उसका बच्चा उससे बार बार पूछा करता है कि माँ मेरे पिता कहाँ हैं, लेकिन वो उससे कह दिया करती कि बेटा टाइम आने दे, टाइम आने पर मैं तुम्हें बता दूंगी।
धीरे धीरे बच्चा और बड़ा होता है और बड़ा होने के साथ साथ फिर अपनी माँ से जिद लगाता है, कहता है कि माँ अगर मेरे पिता जिंदा हैं तो वो कहाँ रहते हैं, वो हमसे मिलने के लिए क्यों नहीं आते, अगर मर चुके हैं तो उनकी मौत कैसे हुई थी, मुझे इसके बारे में जानना है। लेकिन अब भी सोफिया उसकी बात को ऐसा ही कहकर टाल देती है और कहती है कि बेटा समय आने पर मैं तुम्हें बता दूंगी। धीरे धीरे और समय व्यतीत होता है। अब लड़का 16 साल का हो गया था और जैसे ही वो 16 साल का होता है तो अपने पिता के बारे में जानने के लिए बहुत ही ज़्यादा उत्सुक होता है। वह बार बार अपनी माँ से पूछा करता, उसकी माँ उसे टाल दिया करती। वह घर के अंदर अपनी माँ के पुराने कागजों को देखा करता और उन्हीं में से उसे अपने पिता का एक जवानी का फोटो मिल जाता है। अब जैसे ही वो फोटो उसे मिला था तो उसके बाद वह अपनी माँ को उस फोटो को दिखाता है और कहता है कि माँ यही है क्या पिताजी। उसके बाद उसकी माँ उसे बता देती है कि हाँ बेटा ये तेरे पिताजी का फोटो है। उस फोटो को लेकर वो बड़ा ही खुश होता है और अपनी माँ से कहता है कि माँ अब मैं अपने पिता से मिलना चाहता हूँ, अब मुझे तुम बता दो कि मेरे पिता कहाँ हैं, या तो मुझे उनके पास ले चलो या फिर उन्हें यहाँ पर बुला लो, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। इसके बाद सोफिया फिर से उसे टाल देती है क्योंकि वह अभी 18 साल का नहीं हुआ था और सोफिया नहीं चाहती थी कि उससे पहले उसको पता चले कि उसके पिता इंडिया में रहते हैं। इसके बाद धीरे धीरे समय बीतता है। इधर जो सोफिया का लड़का था वह पूरे जापान के अंदर अपने पिता को ढूंढने लगता है। जगह जगह पर जाता, अपने पिता के जवानी वाले फोटो को दिखाया करता और पूछा करता क्या आपने इसको देखा है, क्या आपने इसको देखा है, लेकिन कहीं से भी उसका अता पता उसे नहीं मिलता है। धीरे धीरे समय व्यतीत होता है और समय के साथ साथ सोफिया का बेटा अब 18 साल का हो गया था। अब जैसे ही वो 18 साल का हुआ था तो अब वह सोफिया से और भी ज़्यादा जिद करने लगता है, कहता है कि माँ अब तो तुम्हें मुझे बताना ही पड़ेगा कि पिताजी कहाँ रहते हैं और क्या करते हैं। उसके बाद सोफिया फिर से उसे टाल देती है। धीरे धीरे और समय व्यतीत होता है, 3-4 साल और बीत जाते हैं और 3-4 साल बाद वह लड़का जो कि अब नौकरी किया करता था और इस बार वह अपनी माँ से बहुत ही ज़्यादा जिद करने लगता है, पूछता है कि माँ आज तो आपको बताना ही पड़ेगा कि पिताजी कहाँ रहते हैं, वरना मैं आपसे कभी बात नहीं करूंगा। ऐसा कहकर वो अपने आप को एक कमरे के अंदर बंद कर लेता है और जैसे ही वो अपने आप को कमरे के अंदर बंद करता है, सोफिया को लगता है कि अब ये सही समय है अपने बेटे को बताने का कि उसके पिताजी कौन है और कहाँ पर रहते हैं। उसके बाद वह अपने बेटे को बता देती है कि तुम्हारे पिता एक इंडियन है, वो इंडिया में रहा करते हैं, इस तरह से उन्होंने मुझे तलाक दे दिया था और उसके बाद ना तो उनका कोई फ़ोन आया है और ना ही कभी वो मुझसे मिलने आए हैं। इस बात को सुनकर सोफिया का बेटा सोफिया से अपने पिता का एड्रेस लेता है और उस फोटो को अपने पास रखता है जो फोटो उसको घर के अंदर से मिली थी, और वह सीधा इंडिया के लिए फ्लाइट पकड़ लेता है। कुछ पैसे उसके पास थे तो उन पैसों को लेकर वह सीधा इंडिया आता है। इंडिया का एयरपोर्ट पर उतरता है और वहां से गाड़ी करता है और सीधा अमृतसर के लिए उस गाड़ी को चला देता है। अब रास्ते में जाता हुआ बड़ा ही खुश होता है। वह सोच रहा है कि मेरे पिता से आज मेरी मुलाकात होगी, बचपन से मैंने उसे नहीं देखा है और आज मैं उनसे मिलूंगा और ढेर सारी शिकायतें करूंगा कि वो मुझसे दूर क्यों रहने लगे और वो मुझसे मिलने के लिए क्यों नहीं आया करते थे। क्योंकि बचपन में जब सभी के पिता उनको स्कूल से लेने के लिए जाया करते थे तो इस लड़के को बड़ा ही दुख हुआ करता था और इन्हीं बातों की शिकायत करने के लिए वो अपने पिता को ढूंढ रहा था।
धीरे धीरे समय व्यतीत होता है, रास्ता कट गया था। रास्ता कटने के बाद वह अमृतसर पहुंच जाता है। अब जो सोफिया थी उसने अपने बेटे को ये तो बताया था कि वो अमृतसर में रहा करते हैं, लेकिन प्रॉपर एड्रेस उसके पास नहीं था। इस वजह से जो सोफिया का बेटा था वह अमृतसर में जाकर रुकता है और वहीं पर अपने पिता को ढूंढने लगता है। उसकी उस वाली फ़ोटो को लेकर वह जगह जगह पर जाता, रोज़ नए एरिए में जाता और अपने पिता की फ़ोटो को दिखाकर सभी से उनके बारे में पूछा करता, लेकिन कोई भी उसे ऐसा नहीं मिलता है जो उसके बारे में कुछ बता सके। धीरे धीरे समय व्यतीत होता है और समय व्यतीत होने के साथ साथ उसे 25 दिन हो जाते हैं अमृतसर में रहते हुए। अब तभी एक दिन सुबह सुबह वो एक पान वाले की दुकान पर जाता है और वहां जाकर उस फोटो को दिखाता है। पान वाला उसके पिता को जानता था, क्योंकि उस टाइम पे जिस टाइम पे उसने सोफिया से शादी की थी तो चारों तरफ उसके चर्चे थे और वह पान वाला कहीं ना कहीं उसको जानता था और उसी समय का वो फोटो था। तो पान वाला जैसे उस फोटो को देखता है तो एकदम से कह देता है कि ये तो सुखविंदर है और इसका घर मैं जानता हूँ। उसके बाद वह उस लड़के को उसका घर बता देता है और जैसे उसे उसका एड्रेस पता चलता है तो वो बड़ा ही खुश होता है। वह लड़का अपनी माँ के पास फ़ोन करता है और उसे बताता है कि माँ, आज मैंने पिताजी का एड्रेस ढूंढ लिया है और अब मैं उनसे मिलने के लिए जा रहा हूँ। वह लड़का भागा दौड़ा सा उस एड्रेस पर पहुंच जाता है। वहां जाकर देखता है कि एक बुजुर्ग व्यक्ति जो कि दरवाजे पर बैठा हुआ है, जिसकी दाढ़ी मूछें बड़ी हुई है, सर पर पगड़ी पहन रखी है, हाथ में कड़ा है और वो दरवाजे पर बैठकर कुछ सोच रहा है। तभी वह लड़का वहां पर जाता है और जाने के बाद उस बुजुर्ग व्यक्ति को एकदम से गले से लगा लेता है। अब जैसे ही वह लड़का उसके गले लगा था तो उसकी वेशभूषा को देखकर, उसकी शक्ल को देखकर वह व्यक्ति भी समझ जाता है कि हो ना हो ये मेरा वही लड़का है जो सोफिया का और मेरा लड़का है और आज ये मुझसे मिलने के लिए आया है। तो वह उसे गले से लगा लेता है। उसको गले से लगाने के बाद उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अब जैसे ही घर वाले इन सभी बातों को देखते हैं तो उनको पता तो पहले से ही था कि इनका एक लड़का जापान के अंदर रहता है जो कि सोफिया से उनको हुआ था, लेकिन वो सभी उसके बारे में भूल चुके थे। तो वो चारों तरफ इकट्ठा हो जाते हैं। अब सुखविंदर अपने बेटे को बैठाता है, अच्छी तरह से चाय पानी पिलाता है और घर वालों को उसके बारे में बताता है। कहता है कि ये मेरा वही बेटा है। इधर जो उसका वहाँ वाला बेटा था वह भी अपने भाई को मिलकर बड़ा ही खुश होता है। वह उसका आदर सत्कार करते हैं, अच्छी तरह से उसको चाय पानी पिलाते हैं और 2-3 दिन तक वह लड़का उन्हीं के पास इंडिया में ही रहता है। वहाँ पर रहने के बाद उसको बड़ा ही अच्छा लगता है। उसका एक भाई है यहाँ पे और एक पिता है और उसका पिता भी उसे बड़ा ही प्यार करता है। एक दिन शाम को पूरा परिवार बैठा हुआ था, तभी सुखविंदर जी सोफिया के बारे में उस लड़के से पूछते हैं। अब उसके बाद सुखविंदर को वह अपनी माँ के बारे में बताता है कि आपसे तलाक होने के बाद उन्होंने आज तक शादी नहीं की है, मुझको पालने के लिए उन्होंने पूरी मेहनत की है और पूरी ज़िंदगी भर कमा के मुझे इस काबिल बनाया है जो मैं आज आपसे मिलने के लिए आ पाया हूँ। इस बात को सुनने के बाद सुखविंदर की आंखों में आंसू तो आते हैं, लेकिन अब वो करते भी तो क्या करते, क्योंकि अब तक उन्होंने एक बार भी उससे ना तो मिलने की कोशिश की थी, ना ही उसके पास कोई फ़ोन किया था। धीरे धीरे समय व्यतीत होता है, अब उस लड़के के भी जाने का टाइम हो जाता है और वह उनसे कहकर जाता है कि मैं हर साल आपके पास मिलने के लिए आया करूंगा, वह लोग भी उसे अच्छी तरह से विदा करते हैं और कहते हैं कि ठीक है, तुम आ जाया करना, कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद वह लड़का वापस जापान जाता है और अपनी माँ को यहाँ पर बिताए हुए सारे समय के बारे में बताता है। उसकी माँ इस बात को सुनकर बड़ी खुश होती है, लेकिन उनकी आंखों में भी आंसू थे क्योंकि वह सुखविंदर से सच्चा प्यार किया करती थी और आज सुखविंदर उसके पास नहीं है। तो दोस्तों ये थी आज की कहानी। आप लोगों को जैसी भी लगी हो कमेंट सेक्शन में बता देना। इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना बिल्कुल भी नहीं है। यह कहानी आपको इसलिए सुनाई जाती है ताकि आप लोग इन कहानियों में से कुछ ना कुछ सीख सको और अपने जीवन में उस चीज़ को अप्लाई कर सको। बाकी दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिंदुस्तान।